नमस्कार, VS kitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे बहुत ही tasty चटपटी bharva pyaaz ki sabji. तो चलिए, इसके लिए मैंने प्याज को छील के पहले से धो लिया है और इसको बीच में से हम इस तरह से कट लगा लेंगे। ये कट ज़रूर लगाइएगा क्योंकि इससे मसाला इसके अंदर तक चला जाएगा। तो यहाँ इस तरह से हम सारे प्याज कट लगा लेते हैं। तो ये प्याज यहाँ पे हमारे हो चुके हैं। यहाँ पे मैंने 2 टेबलस्पून ऑयल लिया है। ऑयल मैंने सरसों का लिया है, आप जो भी चाहें वो ले सकते हैं। और 2 टीस्पून डाला है मैंने इसमें जीरा और 2 पिंच डाली है हींग पाउडर। और इसको अच्छे से हम तेल में भून लेंगे। देखिए जीरा हमारा हो चुका है। इसमें हम ऐड करेंगे अदरक और लहसुन को मैंने पतला पतला काट लिया है। आप चाहें तो इसका पेस्ट भी बना के इसमें डाल सकते हैं। इसको हल्का सा गोल्डन होने देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज़ का प्याज बारीक काट लिया है, उसको हम इसमें मिला देंगे और प्याज तेल में अच्छी तरह से भून लेंगे। बस प्याज हमारा सॉफ्ट हो जाएगा तभी हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पे हमने ऐड किया है 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून लिया है मैंने रेड चिली पाउडर और 2 टीस्पून ऐड करेंगे हम इसमें धनिया पाउडर। और इन सबको हम अच्छे से इस प्याज में भून लेंगे। इस टाइम आपने गैस की फ्लेम को लो रखना है, नहीं तो मसाले हमारे जल जाएंगे। इस तरह से चलाते हुए हम इन्हें भून लेंगे। देखिए मसाले हमारे भून चुके हैं और अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर की प्यूरी। यहाँ पे मैंने 1.5 कप टमाटर की प्यूरी ली है और इसको अच्छी तरह से हम मसाले में मिक्स कर देंगे। और यहाँ पे हम डालेंगे इसमें नमक। यहाँ पे मैं इसमें डाल रही हूँ 1 टीस्पून नमक। आप कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। और इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। और हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच गरम मसाला पाउडर और इसे भी हम अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे इस तरह चलाते हुए। और इसे ढक के 5 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे लो फ्लेम पे।
5 मिनट हो चुके हैं। देखिए मसाला हमारा पक गया है, इसके ऊपर से तेल आ रहा है।
दही ले रहे हैं हम, और ये दही मैंने पहले से फेंट लिया है।
तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे इसमें दही।
और दही डालते ही आप इसको लगातार चलाते रहें, नहीं तो दही हमारा फट जाएगा।
दही यहाँ पे मैंने लिया 1/4 कप
इसके लिए इसे लगातार चलाते रहें जब तक कि दही में उबाल ना आ जाए।
और पहले से मैंने इसे फेंट लिया है। और दही डालते वक्त आपने इस बात का ध्यान रखना है कि दही डालते ही आपने इसको छोड़ना नहीं है, लगातार इसको चलाते जाना है, वरना दही हमारी फट जाएगी।
दही आप इस सब्जी में ज़रूर ऐड करें, इससे उसका टेस्ट सब्जी का बहुत अच्छा आता है। इसके बिना सब्जी अधूरी है ये। और यहाँ पे हम देखिए दही में उबाल आ चुका है।
इसको लगातार चलाते रहें जब तक कि इसमें एक उबाल ना ले।
अब हम इसको 5 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। देखिए दही वाली gravy भी हमारी पक चुकी है, इसके ऊपर से तेल आ गया है।
देखिए इसमें बॉयल आ चुका है। अब हम इसे 2 मिनट के लिए ढक देंगे लो फ्लेम पे।
इसको हम ऐसे मिलाते हुए अब जितनी भी आपको gravy पतली या गाढ़ी चाहिए उस हिसाब से हम इसमें पानी ऐड करेंगे।
देखिए ये gravy हमारी पक गई है, ऊपर से तेल आ गया है दही वाली।
इसमें मैं हाफ कप पानी डालूंगी क्योंकि मैं यहाँ पे gravy वाली सब्जी बना रही हूँ ये। अगर आप sukhi sabji बनाना चाहते हैं भरमा प्याज की तो आप यहाँ पे पानी ऐड ना करें।
और यहाँ आप इसमें करेंगे पानी ऐड। अगर आपने sukhi sabji बनानी है तो आप इसमें पानी मत ऐड कीजिएगा। यहाँ पे मैं gravy वाले bharva pyaaz की sabji बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ पे 1.5 कप पानी ऐड किया है इसमें।
इसको अच्छी तरह मिलाते हुए हम चला देंगे और इसको एक उबाल दिला देंगे।
और इसको एक बॉयल दिला देंगे हम,
और यहाँ हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने प्याज काट के रखे थे वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इनको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे, gravy में मिला देंगे।
एक उबाल आने दें इसमें।
और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
देखिए इसमें उबाल आ गया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने प्याज कट लगा के रखे थे, वो प्याज इसमें ऐड करके हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे।
तो इसको अच्छी तरह चलाते हुए हम अब इसे
और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
ऊपर से हम इसमें डाल देंगे कसूरी मेथी। यहाँ पे मैंने 1 टीस्पून कसूरी मेथी लिया और इसको हाथ से क्रश करके हम इसमें डाल रहे हैं।
इस तरह से मिलाते हुए इनको ऊपर से हम डालेंगे इसमें कसूरी मेथी। यहाँ कसूरी मेथी लिया मैंने 1 टीस्पून, इसको अपने हाथों से क्रश करके हम इसमें डाल देंगे। इसमें कसूरी मेथी आप ज़रूर डालिएगा, इससे सब्जी का टेस्ट और भी बढ़ जाता है। और इसको हम 7-8 मिनट ढक के पकने के लिए छोड़ देंगे। देखिए 8 मिनट हो चुके हैं। हमारी सब्जी में देखिए कितने बबल्स आ रहे हैं और gravy भी हमारी गाढ़ी हो चुकी है, प्याज हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। तो यहाँ पे सब्जी हमारी ऑलरेडी पक चुकी है। और आप इस सब्जी को बनाएं और चपाती या पराठा जिस चीज़ के साथ भी खानी हो आप खा सकते हैं। और अगर recipe अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करें और वीडियो को फ्रेंड लास्ट तक ज़रूर देखें। वीडियो देखने के लिए thank you.